तो आज हम बनाएँगे मूंग दाल पापड़। तो भी बगैर बेले हुए बनाएँगे, बिना आटा गूँथे बनाएँगे, आलू से पतले पापड़ बनाएँगे और दो प्रकार से हम पापड़ बनाएँगे। मैं ये जो मूंग दाल के हैं और दोनों आसान तरीके से बताएँगे। तो देखिए इनको हम फ्राई करके दिखा रहे हैं कितने बड़े बन, फूल के हो गए हैं और काफ़ी टेस्टी बने हुए हैं ये, काफ़ी कुरकुरे बने हुए हैं। तो आप इन्हें बनाकर काफ़ी टाइम के लिए रख भी सकती हैं। तो देखिए हम दिखा रहे हैं कि इसकी आवाज़ कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है ये। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो देखिए ये हमने मूंग दाल ली थी एक कटोरी तो इसको हमने रात भर के लिए भिगा के रख दिया था और सुबह देखिए हमने इसे पानी इसका छान दिया, काफ़ी अच्छे से फूल गई है। तो इसे 10 से 12 घंटे के लिए कम से कम भिगा के रखना है। एक हमने ये मिक्सचर जार लिया है और इसमें हम दाल डाल करके और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसके बाद इसका महीन सा पेस्ट पहले हम तैयार कर लेंगे। तो देखिए इसका महीन सा पेस्ट तैयार हो गया है। तो इसको हम एक किसी भी बड़े बर्तन में हम इसे निकाल लेंगे। तो जितना सारा पेस्ट निकालने के बाद हम थोड़ी सी काली मिर्च लेंगे और उसको हम दरदरा सा कूट लेंगे। आप काली मिर्च की जगह आप काली मिर्च का पाउडर भी ले सकते हैं, पर काली मिर्च थोड़ा दरदरा सा कूटी हुई जो होती है वो इसमें पापड़ में थोड़ा अच्छी लगती है ज़्यादा। तो देखिए दो चम्मच के करीब हमने मैदा लिया है और इसको इसी मिक्सर जार में हम डाल देंगे जिसमें हमने दाल पीसा था और इसमें हम आधा ग्लास के करीब पानी डालेंगे। पानी डाल के इसी में हम पीस लेंगे ताकि ये जो मैदा है ये अच्छे से घुल जाए, इसमें गुठली ना पड़े और जितनी दाल है वो भी इसमें मैदे में अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए अच्छे से ये मैदा भी हमने इसी में मिक्सर जार में पीस लिया था। तो इसमें हमने दाल में अब हम ये जो मैदा है इसको मिक्स कर देंगे पहले हम और इसमें अब हम ऊपर से आधा ग्लास के तो इसमें हम आधा ग्लास पानी और डाल देंगे और उसको हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे और देखेंगे कि अभी इसका पेस्ट अपने में थोड़ा सा बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए, बहुत गाढ़ा भी नहीं चाहिए। पहले हम इसे अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। तो देखिए हमने इसमें मैदा और जो ये दाल थी अच्छे से मिक्स हो गई है। और इसका पेस्ट जो है ठीक है, बहुत ज़्यादा ये गाढ़ा भी नहीं है, बहुत पतला भी नहीं है। तो इसको हम घोल के रख दे रहे हैं। तो देखिए इसमें अब हम जो एक घोल है इसमें हम जो हमने काली मिर्च कूट करके ली थी इसको हम डाल देंगे। आप पाउडर भी डाल सकते हैं, पर काली मिर्च जो कूटी हुई होती है इसमें ज़्यादा अच्छी लगती है। और इसमें हमने एक चम्मच के करीब जीरा लिया है। जीरा ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप भी कर सकती हैं। और नमक हमने स्वाद के अनुसार लिया और नमक थोड़ा हम कम ही लेंगे क्योंकि पापड़ में नमक जो होता है सूखने के बाद बहुत ज़्यादा लगने लगता है, इसलिए हमें नमक कम ही लेना है। और देखिए अच्छे से इसको हम पहले मिक्स कर देंगे।
तो देखिए एक तरीके हम दो तरीके से बनाएँगे पापड़। तो दोनों तरीके बिल्कुल अलग अलग हैं। तो एक में हम जो छोटी वाली हमने प्लेट लिया उसको हम अच्छे से ग्रीस कर देंगे और ग्रीस करने के बाद हम इसमें पकाएँगे और तो हम ये भाप में पकाएँगे हम पापड़। तो हमने पानी जो है गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है। आपके पास कोई भी बर्तन है, प्लास्टिक के अगर जो डिब्बे डिब्बे वाले ढक्कन होते हैं, आप उसमें भी बना सकती हैं। तो देखिए एक एक स्पून के करीब हम बस डालेंगे इसमें और ये अपने आप से ही फैल जाएगा। बहुत ज़्यादा इसको फैलाने की ऐसा कुछ ज़रूरत नहीं है। ये अपने आप से देखिए बराबर से हो जा रहे हैं सेट। और इसको हम जितने भी हैं सारे में पहले हम ये मैं जो हमने डाल, बैटर बनाया है इसको हम डाल करके और इकट्ठे कर लेंगे। उसके बाद हम पापड़ तैयार करेंगे। तो ये हमने चार से पाँच प्लेटें ली हैं छोटी वाली। तो इसमें हम पहले सारे जितना भी है बैटर सब में डाल दे रहे हैं। तो देखिए पानी अच्छे से गर्म हो गया, काफ़ी खौलने लगा है। इस पर हम एक दूध की जो जाली आती है दूध पे ढकने वाली, तो ये जाली हमने रख दिया और इसी के ऊपर हम ये जो प्लेट में हमने ये बैटर डाला है इस, इसको हम रख देंगे। तो एक बार में दो से तीन प्लेट के करीब इसमें आ जाएँगे और रख कर के इसको हम ढक करके और पका लेंगे। तो पकने में बहुत टाइम नहीं लगता है। जो ये भाप वाले पापड़ होते हैं बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो इसको हम कोई थाली या कुछ ढक देंगे ताकि इसका जो भाप ना निकलने पाए। और ये दो से तीन मिनट में ये पापड़ बन के तैयार हो जाते हैं। तो देखिए इसको हम चेक कर ले रहे हैं दो मिनट बाद। तो देखिए पापड़ सारे अच्छे से पक चुके हैं। और ये देखिए थोड़ा सा ये इधर ढाल था तो उसमें देखिए पापड़ एक तरफ मोटा हो गया, एक तरफ पतला हो गया। और ये पापड़ जो पूरे साइज़ में बने हुए हैं, ये हमें ध्यान रखना है। तो देखिए सारे पापड़ अच्छे से ठंडे हो गए। ये ध्यान रखना कि ठंडे होने के बाद ही इसे हमें निकालना है। तो हम एक चाकू लेंगे, ऐसे साइड से हम हल्का सा गोल गोल सा घुमा देंगे। और देखिए जितने भी पापड़ हैं ये आसानी से निकल आते हैं, बहुत टाइम नहीं लगता इसे निकालने में। तो देखिए इस टाइप से हम निकाल ले रहे हैं। एक हमने छोटी स्टील की प्लेट में भी पापड़ इस टाइप से बनाया। तो आप मैंने कहा जो भी बर्तन हो आपके पास जिसमें भी आप बना सकती है उसमें आप पका सकती है। तो देखिए हमने एक स्टील की प्लेट में बनाया तो इसमें भी बहुत अच्छे से बने। बस ये ध्यान है उल्टे साइड से हमें थाली में हम रख लगा दे रहे हैं और सारे पापड़ इस टाइप से हम धूप में फैला देंगे। तो देखिए उसी बैटर से हम दूसरे तरह के पापड़ बनाएँगे। तो उसे एक गिलास, बड़ा एक गिलास हमने पानी लिया। पानी अच्छे से हमने जब बॉयल कर लिया तो जो ये हमने दाल वाला बैटर है इसमें डाल करके और कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे, वरना इसमें लम्स पड़ जाएँगे। तो ये हमें ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे, इसे बराबर हमें चलाते रहना है ताकि इसमें गुठलियाँ बिल्कुल ना पड़ने पाएँ। तो इसी टाइप से हमें चलाते रहना है। और बाकी इसमें नमक वगैरह हमने पहले से मिक्स कर रखा है, तो नमक वगैरह हमें अभी मिक्स नहीं करना है कुछ। तो इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। तो ये 10 से 15 मिनट में आराम से अच्छे से पक जाता है। तो इसे हमें बराबर चलाते हुए इसे देखिए पका लेना। तो थोड़ा दो ही मिनट अभी हुआ और ये देखिए गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। तो इस टाइप से देखिए हम करते हुए हमें दो मिनट से ऊपर हो गया और ये देखिए अच्छे से गाढ़ा हो गया। तो इसमें हम एक चम्मच के करीब हम इसमें चिली फ्लेक्स ले रहे हैं। तो आप स्किप भी कर सकती पर चिली फ्लेक्स हमने लिए इसे थोड़ा टेस्ट भी चेंज हो जाएगा और देखने में भी थोड़े अच्छे लगते हैं। तो देखिए करते हुए इसे अच्छे से ये पक गया है और काफ़ी अब ये गाढ़ा भी हो गया है तो इसे पापड़ बनाने लायक हो गया। देखिए तो अब इसको हम गैस की फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और इसको ढक करके हम रख देंगे ताकि 10 मिनट बाद हम इसे पापड़ तैयार करेंगे। तो हल्का गुनगुना रहेगा तभी हम पापड़ इसके तैयार करेंगे। तो देखिए हल्का सा गर्म है अभी ये। तो एक हमने ये पॉलीथीन लिया है, पॉलीथीन पे इसे हम बनाएँगे। तो प्लास्टिक की जो सीट होती है इस टाइप के, तो इसमें पापड़ जो है आसानी से निकल आते हैं और चिपकते भी नहीं हैं। तो देखिए हम थोड़ा थोड़ा बैटर डाल के इस टाइप से हम गोल गोल से अच्छे से बना बना लेंगे। तो ये बहुत ही पतले बनते हैं पापड़ और खाने में बहुत स्वादिष्ट होते हैं। आलू के पापड़ जो बनते हैं उससे भी पतले ये बनते हैं। थोड़ा थोड़ा देखिए इस टाइप से हम बैटर डालते जाएँगे, ऐसे गोल गोल से हम अच्छे से घुमाते हुए सारे पापड़ जो हैं इस टाइप से हम बना लेंगे पहले। तो इन्हें बहुत टाइम नहीं लगता है बनाने में और काफ़ी अच्छे बन जाते हैं इस टाइप से भी। इस पापड़ बनाने में कोई भी झंझट नहीं है, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो देखिए इस, इस टाइप से हमने सारे पापड़ बना लिए और इन्हें हम एक से दो दिन तक धूप में अच्छे से सुखा लेंगे। धूप काफ़ी तेज़ हो रही है इस टाइम में कि पापड़ सूखने में बहुत टाइम नहीं लगेगा, पर दो दिन तक सूखा सुखाने से क्या होगा कि काफ़ी टाइम आप इसे स्टोर करके भी रख सकती हैं। तो देखिए पापड़ सूख चुके हैं। तो ये पापड़ वो हैं जो हमने भाप में बनाए थे और ये पापड़ जो हैं ये थोड़े मोटे बने भाप वाले। और देखिए जो हमने उससे बनाया था बैटर से, तो देखिए काफ़ी पतले पापड़ बने, बहुत ट्रांसपेरेंट पापड़ बने हुए। इसको हम देखिए फ्राई करके दिखा रहे हैं। ये भाप वाला पापड़ है, तो ये भी काफ़ी अच्छे से बने हुए, काफ़ी कुरकुरे बने हुए हैं। और जो ये हमने उसमें बैटर से बनाया था पापड़, तो ये वो है। तो देखिए दोनों तरह से पापड़ बनके तैयार होगा, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। आप इसे एक से दो साल तक स्टोर करके भी रख सकती हैं, काफ़ी टेस्टी होते हैं। और ये देखिए हम आपको तोड़ करके दिखा रहे हैं, काफ़ी क्रिस्पी बने हुए हैं, बहुत ही कुरकुरे बने हुए हैं। तो इन्हें आप दो से तीन साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, ख़राब नहीं होते हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आप अपने अनुभव भी हमसे ज़रूर शेयर करें।